जिन्दी की काटनी है तो कैसे भी काटी जा सकती है पर जिन्दी की जीने का नाम है जीवन एक बिक्ति का सफर बच्पन से सुरू होता है और बुड़ापे तक चलता है ऐसे में वह पहले बिद्यारती होता है फिर एक योगबंद कर देश की प्रगती में देश का हाथ बाटा करता है और फिर अपने जीवन के अंतिम दोर में एक ब्रद्ध का जीवन बेतीत करता है इस पूरे सपर में हुआ है कुछ वसूलों को सास लेकर चलता है चलिए दोस्तों जीवन के इन विचारों को ना सिर्फ पढ़ते हैं बलकि उन्हें पढ़कर जीवन में भी लागू करत हैं तो आईए इन्हें पढ़ते हैं और जीवने कुछ सकरात्मा बदलाव भी लाते हैं बिप्ति अपनी जिन्दकी को तब ही सफल बना सकता है जब उसके इरादों में उसके भी जादा जान हो इस जिन्दकी ने तुझे क्या दिया और क्या नहीं है तो मैं लोगों को वक् स्वास करके मैंने अपनी जीवन में यह तो सीख लिया है कि बेक्ति अब किसी का सगय नहीं रहा है मेरा जीवन अनमौल है क्योंकि इनको अनमौल बनाने वाले मेरे बिचार अभी जिन्दा है आपका भविस्व नहरत अभी बन सकता है जब आप अपना बेश्ट लेने की प हैं वागते हैं लोग होते हैं बस मखोटा बदल जाते हैं जीवन में कभी कभी लोग आउरो की हाश्यत बताते बताते ब्याते यह भूल जाते पुलंदियों को छुए जिन्दिकी में आप जितनी बार प्यास करेंगे उतनी बार आप कुछ नया प्राप्त करेंगे ब्यक्ति का जीवन सा धारर तब तक रहता है जब तक उसने अपना कोई भी लच्छ ने धारिद नहीं किया होता है अपने जीवन में उन लोगों की कदर जरूर करें जो आपके पूरे रवाईय के बाद भी आप से फ्रेम की बाउना रखते हैं जीवन में कुछ लोग अपनों को भी गीरा देते हैं किसी गयर विक्ति की नजर में उपर उठने के लिए जिस दिन आप साहरे डूरना छोड़ देंगे उस दिन आपको अपनी ताकत का मुमान हो जाएगा जीवन में कभी भी किसी का कर्ज अपने पास न रखें क्योंकि वह उसे जताने जरा भी समय नहीं लगता केवल एक छोटी सोच बिक्ति को अपने जीवन में कुछ बड़ा करने से रोकती है अपनी समस्याओं को जरूर पहचान लो लेकिन अपनी ताकत और उर्जग उनकी समधान में लगा दो